नमस्कार दोस्तों, हेल्पफुल चैनल में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, आज हमारा टॉपिक है कि अपना DESTINY NUMBER को, DESTINY NUMBER से आप जानें अपने जीवन के बारे में क्या चीज़ कब कब क्या होगा, ये हम DESTINY NUMBER से फाइंड आउट कर सकते हैं। ठीक है दोस्तों, तो ये अपने आप जानना है इस तरह कैसे करना है, तो ये वीडियो को अंत तक देखते रहिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। चैनल के नीचे रेड बटन होगा, क्लिक कर दीजिए, उसके बगल में रिंग बेल होगा, उसको प्रेस कर दीजिए और नई नई वीडियो अपलोड होने पर नोटिफिकेशन के रूप में आपको मिल जाएगा। और समस्याएं हो मेल कर दीजिए nitin549@gmail.com पे। दोस्तों, अब हम लोग पता करते हैं कि अब DESTINY NUMBER से कैसे जानें कि जीवन में कब भाग्य उदय होगा, कब हमारी शादी होगी, कब हमारी मैरिज होगी। तो दो-, दोस्तों, सबसे पहले हम लोग DESTINY NUMBER जानने के लिए आपका जो नेम होता है उसका सब टोटल करना पड़ता है। तो जैसे कि यहाँ पे नेम दिया जा रहा है पूजा वर्मा, पूजा वर्मा को मैंने अल्फ़ाबेट आर्टिकल पे लिखा है, तो पूजा का तो सब टोटल आया 21 और वर्मा का आया 23, दोनों को सिंगल डिजिट में कन्वर्ट किया, यहाँ पे 3 और वहाँ पर अब टोटल किया three plus five is equal to eight, तो 8 नंबर हो गया। अब इस 8 नंबर को हम लोग सब डिवीजन, ये सबसे छोटे पार्ट में लीस्ट काउंट में तोड़ सकते हैं अगर टूटने लायक हो तो। हमने 2 2 4 6 8, मतलब 2 2 के रूप में 4 बार लिखे, 2 चौको 8, ठीक है, तो 2 2 के रूप में हो गया। यानी कि इस व्यक्ति के जीवन में हर 2-2 साल बाद या 4 साल बाद कुछ ना कुछ अच्छी बुरी घटनाएं जरूर घटी होंगी, ठीक है। अब हमें और इनका बॉर्न क्या है, बॉर्न ईयर क्या है, ये बॉर्न ईयर 2002 में हुआ था। तो इन बॉर्न ईयर को अगर हम 2002 को सिंगल डिजिट में कन्वर्ट करें, two plus two is equal to four. देखिए कहीं ना कहीं नाम से उसका DESTINY NUMBER जरूर मैच कर रहा है। ये देखिए 8 टोटल है सब टोटल और 4 नंबर इसका बॉर्न है, तो ये देखिए कोरिलेशन बन गया आपका, ये देख लीजिए। अब हमें इसका लक कब ग्रो होगा, तो फुल्ली लक कब ग्रो होगा, तो 8 जो टोटल आया नेम, 8 का मल्टीप्लाई अगर हम इसके बॉर्न ईयर से कर दें, यानी कि बॉर्न ईयर के सब टोटल से कर दें टू फोर से, तो 8 multiply four is equal to thirty two years. Thirty two years में फुल्ली तरीके से ये सक्सीड होना चालू हो जाएगा इनकी लाइफ में। अब हमको क्या करना है, जैसे कि हमने 2002 को, अ, 2002 को 8 ल-, नंबर से, जैसे इनका बॉर्न ईयर है और प्लस जो इनका आया है DESTINY NUMBER 8, उसको अगर हम डायरेक्ट जोड़ देते हैं तो 2010 में भी इनके जीवन में बहुत अच्छी घटनाएँ घटी थी, इनको काफ़ी सक्सेस मिली थी इस ईयर में, ठीक है। फिर इनके DESTINY NUMBER को मैंने क्या किया, इनके बॉर्न ईयर को लिया, 2002 को लिया, 2002 को हमने अगर सिंगल डिजिट में कन्वर्ट किया तो 4 हुआ, तो 4 जो टोटल आया इस 4 टोटल को 2002 में अगर हम ऐड कर दें 2006, फिर इसी तरीके से 2006 को 4 ऐड करते 2010, ऐसे ऐड करते जाएंगे तो इनके इस आपके जीवन में जितने महत्वपूर्ण घटनाएं अच्छी या बुरी होंगी वो सब चीज़ें आपको सामने आ जाएंगी। तो इस तरीके से आप हम लोग जान सकते हैं कि अपने DESTINY NUMBER से आपके जीवन में कब अच्छी घटनाएं होंगी, कब बुरी घटनाएं होंगी, ये आप DESTINY NUMBER से फाइंड आउट कर सकते हो। दोस्तों ये रही मेरी वीडियो, अगर अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए और चैनल को सपोर्ट करिए। Please please subscribe the channel. कोई समस्या हो मेल कर दीजिए nitin549@gmail.com पे। धन्यवाद दोस्तों हेल्पफुल चैनल को देखने के लिए।